तो हम जा रहे हैं अपनी भाण्जे की शादी में आज है सेकिंड डे कल महदी थी तो आज है मामा स्वागत तो हम मामा बनके जा रहे हैं मैं हूँ मामी और मामा वगएरा भी देखी आगे चल गए हैं और एक मामा पीछे आ रहे हैं तो सब लोग जा रहे हैं पैदली क्यूंकि रोड बहुत ज़्यादा खराब है रास्ते में बहुत दूर नहीं है नजदी की है तो आपको दिखाएंगे हिमाचली शादी और हिमाचली कल्चर इक इस तरह से हमारे यहां पर रिती रिवाज होते हैं जित्रा हो पाएगा उतना मैं शूट करने की कोशिश करूंगी पहाड़ी शादी आपको दिखाने जा रहे हैं तो पहाड़ी से होके ही हम जा रहे हैं तो कुछ इस तरह हम पहुंच चुके हैं आदे रास्ते में बस यहां से थोड़ा साइऑ है अभी हम रहे हैं'm के जा रहे हैं तो यह पूर ही सिर्थ कर रहे हैं ठोड़ी ही देर में अपनी ना जी के घर में पहुंचने हैं दूले के घर में तो हमारा होगा मामा स्वागत नहीं है बड़े मामा और यह बड़ी मामी को त्यार है जब अदेश योगत उड़ जाएगी कौन सी परियां यह निच्छे देखो इनको अच्छा यह उड़ने के लिए कैसे आएंगी यह हमारों को परियां बोड़ रहे है तो गैस अभी हम यहां पर पूंच के हैं दूले के घर के पास तो अभी जो है यहां हमारा लोकल बाजा जो ट्रेडिशनल बाजगी आगे हैं मैं आपको दिखाएगा तो गैस यहां से जो है हमारे जो दूले का गर थोड़ा सा ही दूर है और हम पहुंचने ही वाले हैं तो यहां से स्टार्ट होता है हमारे मामे का डांस तो नाश्टे नाश्टे जाएंगे हम दूले के घर तक लो, तुटे लोगे वे दूबारी, तुटे का सही लाकी रो, भाकी नारी है धीरू उए, तुटे का सही लाकी रो संगी नार का तेरा लोकारी देरेगी नदी लागी ओ मर्की लाड़िये दिरूए देरेगी नदी लागी ओ संगी नार मर्की लाड़िये दिरूए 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 तो गाइज यहां पर मामे पहुंच चुके हैं दूले के घर में यहां पर हो रही है स्वागत बड़े मामा जी का स्वागत हो रहा है और स्वागत हमारे करते हैं हार पेना के और तिलक लगा के एक दूसरे को जो है भेंट भी देते हैं यहां पर जो हमें देना होता है तो ये थोड़ी सी हमारा जो कल्चर है, रिवाज है, हिमाचली कल्चर में क्या होता है, जितने भी लोग मामा के साथ या किसी की साथ, बुआ के साथ भी आये होंगे, सब का तिलक लगा कर हार पैना कर स्वागत किया जाएगा, और उनको अच्छे से अंदर बैठा के उनको च यहां पर दे रहें एक दूसरे को, तो बने रही है व्लॉग में आगे आगे, तो गाइस यहां पर जो है, शूट कोई और कर रहा है, इसलिए स्क्रीन जो छोटी शोओ हो रही है, आप एड़्जेस्ट कर ले ना, सौरी, तो गाइस अभी फाइनली हों चुके हैं दूले के घर में, तो दूले राजा, हेलो, यह है हमारे दूले राजा, हमारे बांजु, इनकी शादी है, और हम आये हैं मामा मामी बनके बांजु की शादी में, तो अभी थोड़ा चाय पानी ब्रेकफास्ट हम यहाँ पे करने, उसके बाद जो है, नेक्स्ट कारेकम शुरू होगा, सुहाग पानी का, जो की मामा लाते हैं, तो वो भी आपके साथ थोड़ा से शेर करेंगे, कि कैसा कल्चर रहता है हमारे यहाँ पे, सुहाग पानी का और तेल और बटना क ब्रेकफास्ट हमारे यहाँ पे, तो आपको हिमाचली कल्चर से रूब रूब कराते रहेंगे, तो बने रहे यह व्लॉब में, कैसे लग रहा है नया दूला, दूला बनके कैसे लग रहा आपको, एकसाइट, ने आपको एकसाइटमेंट है, कि नर्वस है, क्या है, कि खु प्लीज, तो गाइज, मामे के बाद, जो है, धूले की बुआ लोग भी आ गए है, नाच्ते नाच्ते हिमाचली ट्रडिशनल कल्चर, जो हमारा आपको दिख रहा है, तो बुआ लेके आते है, धूले का सहरा, तो यह देख चकते हैं, आप कितना इंजोई कर रहे हैं, आप तो गाइज, यहाँ पर हम रेडी हो चुके हैं, दुलन की तरह बिल्कुल जोडियों में, तो यहाँ पर हम जा रहे हैं, सुहाग पानी की जो रसम होती है, यह यहाँ पर होने वाली है, क्या होती है, सुहाग पानी की रसम आपको पता चल जाएगा आगे आगे, तो बने र तो गाई सुहाग पानी का मतलब होता है कि मामे के द्वारा जल लाया जाता है बड़े सी बटलूई में कलश में और वो जल लाया जाता है कहीं पवित्र स्थान से जहां से वो निकला होता है वहीं से तो यहां पे उसी की ही रसम हो रही है आप देख सकते हैं जोडियों में हम लोग जा रहे हैं माम में तो जल के लिए काफी दूर जाना पड़ा हमें और जो हम जल लाते हैं उसका क्या करते हैं जो हिमाचली है उनको अच्छे से पता होगा जो नहीं उनको आगे पता चल लाएगा तो गाइज आप देख सकते हैं उस जगह में हम पहुंच चुके हैं जहां से हमें जो है सुहाग पानी लाना है तो यहां पर बहुत अच्छी बावड़ी हुआ करती थी जो कि अभी जो बरसातों में हिमाचल में तबाही हुई है उस वज़े से उबावड़ी नश्ठ हो चुकी है तो यहां पर फिर भी पानी आता है natural source है तो यहां से ही पूजा करके पानी भरके हम आप देख सकते हैं पूजा करके पंडी जी पूजा कर रहे हैं और बारी-बारी सारे मामे मामियां भरेगी जल कलश में बटलू तो गाईज यहाँ पर मैं और आईु के पापा भर रहे हैं जल तो कुछ इस तरह से खड में हम जो आए हैं सुहाग पानि के लिए दूले के घर से थोड़ा दूर थहा । इसलिए यहाँ पर देख सकते हैं जल भरके सारी जोडियों ने जल भरा रहा है जल भर के बापस जा रहे हैं जोर लगा के हईशा और ये हमारी चाची जी जाते हुए तो गाइज अब पहुँच चुके हैं गाओं के नजदीक सुहाग पानी देखिए आगे जा रहे हैं लेके हम लोग ये वीडियो बना रहा है मेरा बतीचा तो ये इसने शूट किया है तो आपको कैसा लगा इसका शूट आप एड़ जस्ट कर ले ना जैसा भी इसने बनाया ह तो यहाँ पर हम पहुँच चुके हैं गाओं के बीच में और ये देखी दूले का घर पहुँच चुके हैं दूले के घर तो गाइज यहाँ पर बटलूहे में देख सकते हैं जो सुआग पानी हमने लाया है मामे ने तो इसी पानी को गरम करके दूले को नहलाया जाता है जब तक पानी गरम होता है उसके बीच में हल्दी की रसम होती है और तेल शांती की रसम होती है जितना ये पानी गरम होता है उतने ही पानी से नहलाया जाता है धुले को। उसमें कोई एक्स्ट्रा पानी नहीं डलता है, यह हमारा कल्छर है तो यह मैंने आपको बता दिया, जिसको पता नहीं है तो यहां पर पानी की बटलूहीं की फूजा होगी फिर इसको चूले में रखेंगे गरम होने के लिए तब तक हलदी की रस्म और तेल बटना, जो तेल तो यहां पे अब जुदूले के लिए हल्दी लग रही है तो हल्दी मामा की तरफ से लग रही है हमने लगा ली है बाकी लोग लगा रहे हैं दूले को तूले के लिगा है तो यहां पर दूले राजा जो है सनियासी का रूप ले रखें और यह अभी बिक्षा मांगेंगे तो अब यह बिक्षा मांगने के लिए सबसे बिक्षा मांगेंगे सनियासी अभी है उसके बाद यह जो है परेने सुतर में बन जाएंगे ये हमारे यहां का रिवाज है कि शादी फेरे लेने से पहले सनियाशी को बिच्छा लेना पड़ता है तो अभी जो हमने सुहाग पानी लाया था घट से उसी सुहाग पानी को गरम करके दूले को नहला दिया है और मामा ने और अभी जो है यहाँ पर पूजा हो रही है यहाँ पे जो है अब मामा की तरफ से दूले और लाडसी को लाडसी होता है हमारा दूले का भाई तो उनको जो है थोड़ी सी इनकी पूजा करेंगे तो उनको जो है थोड़ी सी इनकी पूजा करेंगे तो उनको जो है थोड़ी सी इनकी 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 झाल झाल